नमस्कार स्वागत है आप सभी का ग्यान गंगा चैनल पर शूर करते हैं आज की चोगड़िया मोरत आज याने 9 अक्टूबर 2001 किस दिन शनिवाल लेकिन वीडियो शूर करने से पहले अगर आप में ये चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रति दिन चोगड़िया मोरत की जानकारी प्राप करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बैला आइकन को प्रेस कर दीजिए तके आपको मेरे वीडियो की नोडिफिकेशन मिलते रहे वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिलकुल मत भूलिए तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज की चोगड़िया मोरत आशुरेदय होगा सुबह 6 बच का 18 मिनट पसुरियास दोगा शाम के 5 बच का 58 मिनट पर आज अब जीत मोरत का समय रहेगा सुबह 11 बच का 45 मिनट से 12 बच का 31 मिनट तक और राहुकाल का समय रहेगा सुबह 9 बच का 31 मिनट से 10 बच का 41 मिनट तक आज दिन की चोगणियों की शुब मुरत इस प्रकार रहेंगे शुब चोगणियों का समय रहेगा सुबह 7 बच का 46 मिनट से 9 बच का 13 मिनट तर चर चोगणियों का समय रहेगा दोपैर 12 बच का 8 मिनट से 1 बच का 36 मिनट तर लाब चौगणियों का समय रहेगा दोपैर 1.36 मिनट से 3.30 मिनट तक लेकिन इस समय वारवेला भी लग रही है और वारवेला कि समय किये गए शुब एवं मांगली कारी फल्दाई नहीं रहते इसलिए इस मौरत को त्याग नहीं उचित है अमरी चौगणियों का समय रहेगा दोपैर 3.30 मिनट से 4.30 मिनट तक अमरी चौगणियों के समय सवी प्रकार के शुब एवं मांगली कारी किये जा सकते हैं आज रात की चौगड़ियों के शुब मुरत इस प्रकार रहेंगे लाप चौगड़ियों का समय रहेगा शाम के पांच बच का थावन मिनट से साथ बच का 31 मिनट तक लेकिन इस समय कालात्री भी लग रही हो कालात्री के समय कियेगा शुब एवा मांगली कारे फल्दाई नहीं रहते इसलिए इस मुरत को त्याग नहीं उचित है शुब चौगड़ियों का समय रहेगा रात के 9 बच का 3 मिनट से 10 बच का 36 मिनट तक अमरी चौगड़ियों का समय रहेगा रात के 10 बच का 36 मिनट से 12 बच का 8 मिनट तक अमरी चौगड़ियों के समय सभी प्रकार के शुब एवा मांगली कारे किये जा सकते हैं चर चौगड़ियों का समय रहेगा रात के 12 बच का 8 मिनट से 1 बच का 41 मिनट तक और लाब चौगणियों का समय रहेगा दस अक्टूबर की सुभे चार बच का छे आलिस मिनट से छे बच का उन्निस मिनट तत लेकिन इस समय कालात्री भी लग रही हो कालात्री के समय किये गए शुब एवं मांगलिक कारे फल्दाई नहीं रहते इसलिए इस मुरत को त्याग नहीं उचित है तो ये थी जानकारी आज के चौगणिया मुरत की मेरे वीडियो में अंतितक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ